बिस्मिल्लाइरामारेराहीम, अस्सलाम अलेकुम, कैसे हैं आप सब, मैं हुसादिय वहीद और आप देखने हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल मिक्सपूर सीक्टर साथ में लेकर आई हूँ आपके लिए काले चलनाचाट की रेसिपी, ये बहुत ही मज़ेदार बनता है ये रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगे से एक वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ की बेल आईकन को प्रेस करके, आल नोटिफिकेशन को स्लेक्ट कर दीज इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और लाइट गोल्डन प्राम कर लेंगे, रोस्टीट साबू धनिया लिया है मैंने एक खाने का चमच, जीरा लिया है रोस्टीट एक खाने का चमच मैंने, लाल मिर्च ली है एक खाने का चमच, आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी शामिल कर सकते हैं नमक लिया है मैंने half tea spoon आपने नमक भी अपने टेस्ट के फिसाब से शामिल कर नहां है चाड़ मसाला शामिल कर देंगे एक ठाने का चमझ आप अपने टेस्ट यह मैं इसमें शामिल कर दूंगी कि अज मिक्स करेंगे इसमें sa मिली का पल्प टीन से चार खाने के चमच लिपानी में थी इसको हाफ का पानी में विकोगे रखा था और जिए अच्छे से मसल के गुछले निकाल दी थी और ये इमली का पल्फ जो है वो तयार हो गया है इसको मैं इसमें शामल कर दूंगी इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और दो मिनट तक पकाएंगे दो बड़े साइस के आलू लिए हैं मैंने इनको मैंने क्यूब्स में कट करके अच्छे से बॉयल कर लिया था ये शामिल कर देंगे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अच्छे से इसको मिक्स करेंगे दो दर्म्याने साइस के प्यास दिये थे मैंने कि निखुब में कट कऱिया था वो शामिल कर दूंगी तुमाटटे लिए हैं दो बड़े साइज के इनको फी में ने कट कर लिया था ये शामिल कर देंगी हरी मिर्चंबर एक चॉप्ट कर के शामिल कर देंगई तीन खाने के चम्मच हर्दा धन्या शामिल कर देंगे लेमन जूस शामिल करेंगे दो से तीन खाने के चम्मच और ये देखिए जी माशाला बहुत ही जबरतस्त काले जनी का चार्ट हो चुका है तैयार हेल्थ बेनिफिट से भरपूर है ये चार्ट और बहुत ही मज़ेदार बनता है इसलिए आपने इस रेसिपी को लाजमी चाय करना है और कोमेंट सेक्शन में अपने फीड़ बैक लाजमी देना है के वीडियो आपको कैसी लगी है ये थी हमारी आज की रेसिपी उमीद है आपको पसंद आई होगी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर कीजिए मजीद अच्छी अच्छी रेसिपी उसके लिए देखते रहें मिक्स फूर्ड सीक्रेट्स अपना हयाल रखिए दुआं में याद रखिए फिर मिलते हैं किसी वज़ेदार सी रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज